पुरानी मटकी से सुंदर सा फूलदान बनाएं आसानी से, बहुत ही सस्ते में। मैं हूं नरेंद्र, दिल्ली इंडिया से, और आप देख रहे हैं मेरा चैनल craft pocket. घर में पुरानी मटकी को निकालें, अगर आपके पास नहीं है तो ये खरीद भी सकते हैं। ये लोहे का कटर है, किसी भी हार्डवेयर की दुकान में आसानी से मिल जाता है। अगर आप क्राफ्ट करते हैं तो ये आपको रखना चाहिए, बहुत ही सस्ता आता है। इसी कटर से मटकी के नीचे वाले हिस्से को आराम से चारों तरफ से काट लें। आप चाहें तो इसे बिना काटे भी बना सकते हैं, पर उसमें गहराई नहीं आएगी। दो लीटर की कोल्ड ड्रिंक की कोई भी बोतल ले लें और जहां गहराई ख़त्म होता है वहां से काट लें। ढक्कन को हटा दें। जहां से आपने बोतल को काटा है वहां पे आप तीन चार जगह पे एक इंच के कैंची से कट्स लगा लें। अब आप कटे हुए बोतल को जहां से मटकी को कट किया था वहां पे आराम से अटका दें। ये बिल्कुल अटक जाएगा और ये नहीं निकलेगा। अगर फिर भी आपको लगता है तो आप सेलो टेप से चिपका कर और सेफ्टी रख सकते हैं। दूसरे मटकी पे भी ठीक यही तरीका अपनाएं। दोस्तों, ये वॉल पुट्टी है, किसी भी हार्डवेयर स्टोर पे आसानी से बहुत ही सस्ते में मिल जाता है। ज़रूरत के हिसाब से पाउडर निकालें और केवल पानी मिलाकर एक गाढ़ा पेस्ट तैयार करें। जैसा कि आप विजुअल में देख रहे हैं, बिल्कुल वैसा ही पेस्ट तैयार करें। लम्फ बिल्कुल नहीं होना चाहिए। इसी गाढ़े पेस्ट से घर में पड़ा कोई भी पुराना चाकू ले लें और उसी से आप लेयरिंग करें। अगर आपके पास स्कल्पचर्स के टूल्स हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो पुराना चाकू चलेगा। और जो लेयर करें वो नीचे की तरफ ही करें, पूरे पे एक समान लेयर करें और इसे एकसार कर लें। जो गड्ढे हैं उन्हें भी भर लें। निचला हिस्सा पूरा कवर करें और इसे अच्छे तरीके से ड्राई होने दें। दोनों सेट पे बिल्कुल ऐसे ही करें। क्राफ्ट का निचला हिस्सा अच्छे से सूख गया है तो अब हम नेक्स्ट लेयर आराम से कर सकते हैं। वॉल पुट्टी के क्राफ्ट में हमेशा लेयर वाइज काम करते हैं। एक लेयर ड्राई होता है तभी हम दूसरे लेयर पे काम करते हैं। अब आप पूरे क्राफ्ट को जो बचा हुआ है कवर करेंगे वॉल पुट्टी से और कोशिश करें ये जो लेयर है समान रूप से चारों तरफ फैले, ताकि जो क्राफ्ट का गोलाई है वो बिल्कुल सही से आ सके। तो इस तरीके से दोनों क्राफ्ट पे आप कर लें और इसे भी बहुत अच्छे तरीके से फिर से ड्राई होने दें। हमारा क्राफ्ट ड्राई हो गया है तो हम एक कार्डबोर्ड लेंगे। इसी कार्डबोर्ड पे इसके बेस का पेंसिल से गोलाई में नाप ले लेंगे। इसे गोलाई में काट लें और क्राफ्ट के निचले हिस्से पे एक बार नाप कर देख लें। वॉल पुट्टी पाउडर में केवल पानी मिलाकर बहुत ही बढ़िया डो तैयार हो जाता है। डो बनाने का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां देखकर सीख सकते हैं। एक अलग बाउल में वॉल पुट्टी के पाउडर में केवल पानी मिलाकर गाढ़ा घोल तैयार कर लें। डो से आप गोल सा शीट बना लें और इसे जो आपने कार्डबोर्ड कट किया है उस पे घोल से डॉट डॉट लगाकर बस एक तरफ चिपका दें। इसे ड्राई होने दें। जो एक्स्ट्रा हिस्सा है उसे आप नाइफ से हटा दें। अगर आपको लगता है कि आपके क्राफ्ट का नेक और लंबा होना चाहिए तो वॉल पुट्टी का घोल लगाएं और वॉल पुट्टी के डो से थोड़ा थिक कॉयल बना लें और जो क्राफ्ट है उसके नेक पे चारों तरफ सावधानी से लपेटें और केवल उंगलियों से स्मूथ करें। बाद में पानी से एकसार करें और जो नेक का शेप है वो बना लें। फिर से एक लंबा कॉयल बनाएं और जो क्राफ्ट है उसके निचले बेस पे वॉल पुट्टी का घोल लगाएं और इस कॉयल को चारों तरफ सावधानी से चिपका लें। अब आपने जो वो बेस बनाया था गोल वाला, उसके दोनों तरफ लेयरिंग हो गई है और वो ड्राई भी हो गया है, तो उस पे भी वॉल पुट्टी का घोल लगाएं और बिल्कुल इसी पे इस गोल शेप को स्टिक करें। इसे पहले अच्छी तरीके से ड्राई होने दें। बाद में जो कार्डबोर्ड का हिस्सा दिखता है उसे आप वॉल पुट्टी से कवर कर लें। दोस्तों ये ड्राई हो गया है तो पूरे क्राफ्ट को तीन सौ बीस नंबर के रेगमाल यानी सैंड पेपर से आपको अच्छी तरह फिनिश करना होगा ताकि इसमें बिल्कुल गड्ढे ना रहें और जो इसके डस्ट निकलेंगे उसे सावधानी से ब्रश की सहायता से या कपड़े की सहायता से इसे इकट्ठा कर और कागज़ में लपेट कर या फिर किसी चीज़ में लपेट कर कचरे के डब्बे में डाल दें। क्राफ्ट काफ़ी फिनिश हो गया है। इस स्टेज पे भी आप कलर कर सकते हैं, पर मुझे तो आगे भी काम करना है, तो अब हम पेंसिल से मनपसंद ड्राइंग कर लेंगे। आप जिसमें कंफर्ट हो वही डिज़ाइन चुने, चाहे तो कहीं से रेफरेंस ले लें। हमारे दोनों सेट्स पे डिज़ाइन बन गए हैं, तो अब हम नेक्स्ट स्टेप करते हैं। ये कोन है, इसके अंदर मार्बल पाउडर और फेविकोल का गाढ़ा पेस्ट है। इसे बनाने का तरीका मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उस लिंक पे क्लिक करके आप सीख सकते हैं। अगर मार्बल पाउडर नहीं है तो ये फेविक्रिल का थ्री डी आउटलाइनर भी आता है, ये भी वही काम करता है जो मार्बल पाउडर करता है। अब आपको पूरे डिज़ाइन पे इसी कोन की सहायता से कोनिंग करनी है। जितने भी डिज़ाइंस हैं उनको हल्का सा थ्री डी इफेक्ट देना है और इसमें बस सावधानी ये रखें कि एक बार जहाँ पे भी आप चलाएं दोबारा उसके पास बिल्कुल ना चलाएं, उसे हल्का सा ड्राई होने दें, फिर उसके ऊपर चला सकते हैं। तो इस तरीके से पूरे क्राफ्ट पे दोनों सेट पे ये कंप्लीट करें और इसे ड्राई होने दें। हमारा क्राफ्ट ड्राई हो गया है, तो जो कोनिंग वाला हिस्सा यानी जो थ्री डी वाला हिस्सा है वो भी ड्राई हो गया है। उसके ऊपर हम पूरा ब्लैक करेंगे ताकि हम इसे मेटालिक इफेक्ट दिखा सकें। जैसे ही ड्राई होता है ब्लैक कलर तो कोई भी ब्रॉन्ज कलर या सिल्वर कलर या फिर गोल्ड कलर लेके स्पंज पे लगाएं और इसे हल्के हल्के पूरे ब्लैक हिस्से पे लेयरिंग करें।
एक बार हल्का सा लेयरिंग करें और ड्राई होने दें, फिर दोबारा करें। इससे आपका पूरा का पूरा लेयर बहुत ही अच्छे से निकल जाएगा। बीच वाले हिस्से को मनपसंद एक्रेलिक कलर से काम करें। ये जो गोल्डन कलर था या फिर ब्रॉन्ज कलर, ये भी एक्रेलिक कलर ही था। कलर का चुनाव पूरी तरह आप पे निर्भर करता है, आपको जो पसंद हो वही कलर करें। एक कोट करें, ड्राई होने दें, फिर दोबारा कोट करें। ज़रूरत पड़े तो तीसरा कोट करें, तो वार्निश की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और जो क्राफ्ट है उसमें अपने आप चमक आ जाएगी। ये कट मिरर स्टेशनरी की दुकान पे अवेलेबल है, नहीं तो ऑनलाइन भी मिल जाता है। इसे ज़रूरत के हिसाब से क्राफ्ट पे लगा लें। पहले से सोच के रखें तो उसके लिए जगह पहले बनाना होगा। जहाँ ज़रूरत हो वहाँ फेविकॉल से चिपका लें। तो दोस्तों, मटकी से ये सुंदर सा फूलदान तैयार है। आप भी तैयार हो जाएं अपनी तारीफ़ सुनने के लिए। शायद ही किसी को यकीन हो कि ये वही पुरानी मटकी है। आपके हाथों का हुनर और थोड़ा सा अभ्यास, बस यही तो चाहिए। घर में कहीं भी रखेंगे, कमरे की सुंदरता और बढ़ जाएगी। इसमें आर्टिफिशियल प्लांट्स लगाएं। वॉल पुट्टी वाटरप्रूफ नहीं होता, अगर डस्ट जम जाए तो सॉफ्ट ब्रश से साफ करें। हल्के गीले कपड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पुराना हो जाए तो फिर से कलर कर लें। मेरे चैनल craft pocket पे आपको ऐसे ढेरों क्राफ्ट मिलेंगे जो आपकी बजट में होते हैं, आसानी से सीख भी सकते हैं। और अगर ऑनलाइन सीखना चाहते हैं तो ये तीन basic wall putty craft classes available है। डिटेल्स के लिए मेरे व्हाट्सएप में मैसेज करें। मैसेज करते समय अपना नाम और अपने शहर का नाम ज़रूर लिखें। आप मुझे अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ में फॉलो भी। इसके साथ ही आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। अभी तो शुरुआत है, हज़ारों ऐसे बजट वाले क्राफ्ट आइडिया आने बाकी हैं। ऐसा कोई भी क्राफ्ट वीडियो आपसे छूट ना जाए, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में लाइक और शेयर भी करें। मिलते हैं फिर एक नए आइडिया के साथ। तब तक आप खुश रहें, सुरक्षित रहें। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे थे मेरा चैनल craft pocket.